इंदौर कलेक्टर द्वारा शुरू किए गए विशेष जन सुनवाई के तहत गुरुवार को बड़ी संख्या में भूमाफिया पीड़ित पहुँचे। यह जन सुनवाई पाँच गृह निर्माण सोसाइटियों को लेकर रखी गई थी। देखिए ये खास रिपोर्ट।
भूमाफियाओं के खिलाफ शिकायतों पर शिकायतें देते थक चुके लोग हिम्मत हारने को तैयार नहीं हैं। चाहे अखबार में छपी कोई जन सुनवाई की खबर हो या जन सुनवाई से जुड़ी कोई अफवाह हो, लोग सूचना मिलते ही बड़ी संख्या में भूमाफिया पीड़ित अपनी आँखों में उम्मीद लिए अधिकारियों के पास पहुँच जाते हैं। ऐसा ही कुछ गुरुवार को भी हुआ। कलेक्टर की विशेष जन सुनवाई में बड़ी संख्या में लोग पहुँचे और अपनी पीड़ा जाहिर की। इस दौरान पीड़ितों ने कलेक्टर के प्रति आभार व्यक्त किया और उम्मीद जताई कि इस बार उन्हें प्लॉट मिलेगा।
उन्नीस सौ पचासी का मेंबर हूँ मैं और अभी तक कोई भी इसमें कार्रवाई नहीं हुई है। तो आप पर्दे के पीछे तो जो उसके कर्ता धर्ता थे, आई पक्ष ने रखा, कलेक्टर साहब ने सात आठ लोगों को अंदर बुलाया है और उनसे चर्चा कर रहे हैं कि क्या करना है उसमें। सरकार चाहते कि प्लाट मिल जाए, भले तीस पचास का प्लाट है, छोटा प्लाट हो जाए, पर प्लाट तो मिले।
समस्या हमारे पूरे पैसे जमा है, सोसाइटी की लिस्ट में हमारा नाम है, लेकिन प्लॉट अभी तक मिले नहीं हमको। हम तो पिछले दस बारह साल से कर रहे हैं। उम्मीद तो है कि या तो प्लॉट मिल जाए या कहीं पैसा वापस मिल जाए।
कुछ पीड़ित निराश नजर आए तो कुछ हौसले के साथ एक बार फिर शिकायती आवेदन देने के बाद उम्मीद से भरे नजर आए। वहीं कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव ने कहा कि शिकायत के पारदर्शी तरीके से जाँच करके प्लॉट धारकों को उनका कब्जा जल्द से जल्द दिलवाया जाएगा।
दो तीन सोसाइटीज़ के संबंध में जब हम लोगों ने जन सुनवाई की तो अतिरिक्त कुछ तथ्य सामने आए हैं जो पहले से हमारे रिकॉर्ड पे नहीं थे। अ, अभी अभियान का जो प्रमुख लक्ष्य है कि जो पीड़ित व्यक्ति हैं, जो प्लॉट धारक हैं, जिन्हें लंबे समय से कब्जे का इंतज़ार कर रहे हैं, उन्हें उनके प्लॉट का आवंटन पत्र दिलवाए जाएँ और साइमल्टेनियसली जो आपराधिक प्रकरण की जो बात भी सामने आई है, वो भी हम तत्परता से कार्रवाई करके और प्रकरण दर्ज कराए जाएँगे।
कुल मिलाकर जिला प्रशासन की उम्मीद के मुताबिक जन सुनवाई में आवेदन पहुँचे हैं और अब सभी आवेदनों पर प्रशासनिक अधिकारियों ने काम करना शुरू कर दिया है। Bureau report, MP news, Indore.